फिलहाल वर्तमान की सरकार में क्या हो रहा है, किसान मर रहा है खेत में, लड़कियां मर रही हैं रेप में, बेरोजगारी है देश में, चंद लोग बाबा ले रहे हैं बाबाओं के भेष में।
आपने सब कुछ कराया, लेकिन जनता ने आपको फेल क्यों कर दिया? सिलेंडर दिया, गैस के दाम बढ़ा दिए, सड़क दी, पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, शिक्षा आप कह रहे हैं कि हमने दी, बेरोजगारी का आंकड़ा देखिए, पेट्रोल डलाने का पैसा नहीं तो जूता कपड़ा पहनकर चलेगा।
सबके पास है।
पैसा सबके पास है। मुफ्त राशन किसे दे रहे हैं? जब पैसा है उनके पास तो मुफ्त राशन क्यों दे रहे हैं? गई आपको नौकरी, मीठा मीठा खाए खाए कड़वा कड़वा थूक दे। हाँ, गीता मंगवा दूं, कुरान मंगवा दूं, हाथ रखवा के पूछवाऊं, कैसे मैं कैसे मानूं?
जातिगण जनगणना से क्यों भाग रही भाजपा? मुद्दों से क्यों भाग रही? स्मार्ट सिटी बनावे तो क्यों नहीं बने स्मार्ट सिटी?
समस्त जानकारी, समस्त वेद ज्ञाता, समस्त शिक्षाविद, समस्त जानकार सब आप ही हैं महाराज, और कोई भी कुछ है कुर्सी पर मत। नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम लोग मौजूद हैं खतौली विधानसभा में। ये गन्ना बेल्ट लगती है, किसान आंदोलन चल रहा है, चर्चा में है। इसके साथ ही एक और चीज जो दिलचस्प है, हो सकता है आप देश के किसी भी कोने में हो, जो चाय पी रहे हो, कुछ भी खा रहे हो, उसमें शायद चीनी जो है यहीं के गन्ने की हो सकती है। ऐसे में आज हम लोग खतौली विधानसभा आए हैं। क्यों आए हैं? क्योंकि दो हज़ार बाईस में विधानसभा चुनाव होने हैं और चुनावों को लेकर दरअसल यहां पर माहौल क्या है, माहौल कितना गर्म है या फिर ठंडा है, इसको जानेंगे, परखेंगे। इसके लिए हमारे साथ यहाँ इस विधानसभा की जनता मौजूद है और साथ ही साथ जनता की जो समस्याएं हैं उन पर जवाब देने के लिए सत्ताधारी पक्ष और इसके साथ साथ विपक्ष के लोग भी मौजूद हैं। तो सबसे पहले कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे, नेतागण हमारे साथ है, जनता हमारे साथ है। सबसे पहले तालियां हो जाए एक बार, फिर कार्यक्रम को शुरू करते हैं। तो ठीक है, हम लोग खतौली विधानसभा में हैं, यहां पर हमारे साथ नेतागण मौजूद हैं। एक हमारे जो कार्यक्रम का जो एक पैमाना है कि नेता जो है खुद को खुद ही इंट्रोड्यूस करवाते हैं, वो खुद बताते हैं कि वो दरअसल हैं क्या। आप तो समाज सेवी हैं, फिर भी नाम बताइएगा।
मेरा नाम सचिन आर्य एडवोकेट।
अच्छा, आप वकील साहब हैं, तो वकील साहब भी हैं, तो यहाँ पर तो बढ़िया आज मुकदमा भी लड़ा जाएगा। आप अपना परिचय दीजिएगा।
मैं श्यामलाल बच्ची सैनी, पूर्व जिला अध्यक्ष समाजवादी पार्टी, पूर्व प्रत्याशी विधानसभा खतौली से हूँ।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप
सुधीर सैनी, निवर्तमान जिला अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी, पूर्व प्रत्याशी विधानसभा खतौली, सदस्य कार्य समिति प्रदेश।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी शामिल होने के लिए कार्यक्रम में। आप परिचय दीजिएगा अपना।
अकरम राणा, अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ जिला अध्यक्ष मुजफ्फरनगर बुढ़ाना विधानसभा से।
ठीक है, आप परिचय दीजिएगा अपना।
परमेंद्र ढाका, पूर्व जिला उपाध्यक्ष भारतीय किसान यूनियन मुजफ्फरनगर।
ठीक है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो दरअसल अब सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे, उससे पहले एक जानकारी दे दूं, एक एक सवाल सबसे लिया जाएगा, उसके बाद जनता पर आऊंगा। आपकी जो भी सवाल होंगे वो आप सीधे अपने नेता से पूछ सकते हैं। सबसे पहले तो सवाल होगा बीजेपी के, हमारे जो नेताजी यहाँ पर बैठे हुए हैं, आपके पास सत्ता की चाबी है, आप जो है सत्ता का सुख भोग रहे हैं, आप वर्तमान सरकार में हैं, ऐसे में आप पांच चीजें मुझे गिनवा दीजिएगा जल्दी जल्दी, एक के बाद एक, कि आपको लगता है कि आपने ये काम बेहतर किए हैं और आपको पूरा यकीन है कि एक बार फिर से आप सरकार में आने वाले हैं।
बैठे बैठे।
हाँ हाँ, बैठे बैठे, अगर आप खड़े हो गए तो ये बैठ जाएंगे लपक के। हाँ,
भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार सत्तर से uttar pradesh के अंदर सत्ता में आई। सबसे पहले इस प्रदेश के छियासी लाख किसानों का छत्तीस हजार हजार करोड़ रुपया हमने माफ़ किया और किसानों के लिए जो गन्ने का पेमेंट एक लाख चवालीस हज़ार करोड़ रुपया हम गन्ने का पेमेंट कर चुके हैं। जो समाजवादी पार्टी की सरकार के समय का बकाया गन्ना का भुगतान था, वो गन्ने का भुगतान भी हमने ही किया है। ये एक बात। दूसरी बात, जहाँ तक कनेक्टिविटी की बात है, पूरे ज़िले के अंदर पहले एक नेशनल हाईवे था, अब दो दो नए नेशनल हाईवे हमने बनवाए हैं। और जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत सोलह सड़कें इस विधानसभा में, खतौली विधानसभा के अंदर बनाई गई है। और ये जो सड़क जिसके ऊपर हम बैठे हैं, ये सेंट्रल रोड फंड के द्वारा, हमारे द्वारा ही ये सड़क जो है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा बनाई गई है।
ठीक है, ये सड़क जो है जिस पर लोग चल रहे हैं, निकल रहे हैं, ये आप ही के द्वारा बनाई गई है। ठीक है, तभी आपने तेल महंगा कर दिया। ठीक है, तीसरे पॉइंट पे आएंगे।
अच्छा आइए और बताओ।
दो ही पॉइंट हुए अभी तो नेताजी।
अच्छा, और इसके बाद जहाँ तक अभी आप देखते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में हमने आमूल आमूलचूल परिवर्तन किया है।
हाँ
सब सब स्कूलों को हमने इस ज़िले के प्रथम चरण में बीस और अब बीस परसेंट और अब हमने चालीस परसेंट स्कूलों को इंग्लिश मीडियम करके प्राइमरी और वो सारा शिक्षा के एक सौ एक लाख उनतालीस हज़ार स्कूलों की जो बिल्डिंग थी उनको ठीक करने का काम किया है। और आ जाओ अब कानून व्यवस्था के क्षेत्र में। दो हज़ार सत्रह से पहले इस प्रदेश के अंदर किसी की हिम्मत नहीं थी जो दिन छिपे के बाद घर से बाहर निकल जा। जो उस समय की सरकार थी उसके द्वारा लगातार जिस प्रकार अपराधियों को यहाँ संरक्षण दिया जाता था, यहाँ लगातार सड़क
ये आप ही की बात कर रहे हैं। हाँ बताइए,
और कानून व्यवस्था को हमने ठीक करने का काम किया है। जो माफिया थे उनके लगातार कार्रवाई की है, जो गुंडे बदमाश थे उनको जेल में पहुंचाने का काम किया है या उनको गिरफ्तार करने का काम किया है। तो का, आज कानून व्यवस्था पूरे प्रदेश के अंदर आज कानून व्यवस्था पूरी दुरुस्त है। आज इससे लोग संतुष्ट हैं। पहले लोग ये सोचते थे कि अगर चार पाँच भी बज गए और कोई बच्चा घर का बाहर गया हुआ है तो उसको ये चिंता होने लगती थी कि कहाँ है, फ़ोन से पूछता था। आज चाहे रात को बारह बजे भी आप सर पे पाँच लाख रुपए धर के अलाउंस करके चले जाओगे तो किसी के माई के लाल की हिम्मत नहीं, ज़्यादा नहीं, ये कम है।
ये थोड़ा ज्यादा नहीं हो गया? कम है।
इतनी कानून व्यवस्था सुधार है, पूछ लीजिए जनता से। तो ये कानून व्यवस्था में सुधार कानून
सब सुनते रहिएगा, इस पर जवाब भी होंगे। हाँ बताइए।
और इसके अलग जो डेवलपमेंट की जहाँ तक बात है, लगातार चाहे कनेक्टिविटी का मामला हो, चाहे रोडवेज का रोडवेज का मामला हो, उसको हमने सुधारने का काम किया, चाहे रेलवे स्टेशन प्रदेश में बनाने का मामला हो, लगातार विकास के काम किए हैं।
ठीक है, सारे विकास के काम करे बीजेपी ने, आपके सब विकास के काम गिना दिए, शिक्षा में, चिकित्सा में, सड़क, पानी, बिजली, सब कुछ किया। किसानों को लेकर इन्होंने कहा कि गन्ना भुगतान जो दरअसल पहले नहीं हो पाता था और सपा सरकार का भी जो बकाया था वो भी आपको दे दिया। इतना सब कुछ दे दिया महाराज, फिर भी आप नाराज।
देखिए, जो दे रहा था वो तो दे ही रहा, अब भी दे रहा था, जब भी दे रहा था। मैं तब मानता हूँ सरकार की उपलब्धि भैंसण शुगर मिल की जो है उससे भुगतान करावे, राइट टू राइट करावे, समय पर करावे, चौदह दिन के अंदर करावे। और जो हमारा भुगतान ब्याज है गन्ने का, जो चौदह दिन बाद का जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश, हाई कोर्ट का आदेश, उसे सरकार दबा के बैठ गई किसान का, वो ब्याज दिलवावे। एक बात और मैं बताऊंगा कि हमारी जो गन्ना है इसकी चीनी कड़वी है क्या? हरियाणा में दो सौ बासठ रुपये पचास पैसे का रेट और तीन सौ तीन सौ बासठ रुपये का रेट, और uttar pradesh में तीन सौ पचास रुपये का रेट घोषित है, वो ही मानो। दूसरी बात, हरियाणा में बिजली एक ट्वेल्व का बिल ढाई सौ रुपये और uttar pradesh में एक ट्वेल्व का बिल बाईस सौ रुपये। ये देखो कि गन्ना पे लागत वहाँ कितनी है, वहाँ हमारे से कम लागत है, रेट ज़्यादा है, और हमारे यहाँ
ठीक है, आप इस बात को लेकर नाराज हैं कि हरियाणा में जो है वहां बेहतर हो रहा है, यहाँ आपके साथ पक्षपात किया जा रहा है, चीजें कम आपको मिल पा रही हैं जितनी आपको मिलनी चाहिए थी। ठीक है, आपके सामने बीजेपी है, आप मुख्य विपक्ष का चेहरा है इस वक्त। ये बताइए कि इन्होंने जो जो पांच पॉइंट गिनवाए, आप उनसे संतुष्ट हैं? आप मानते हैं कि इन्होंने ये ये चीज़ें जो गिनवाई वो सही है? और सही है तो कितनी सही है?
मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी का कागजों में बहुत काम होता है, धरातल पर बहुत कम होता है। जिस मुद्दों को लेकर भारतीय जनता पार्टी प्रदेश में सरकार बनाई और केंद्र में सरकार बनाई, वो अपनी कसौटी पर कहीं भी खरी नहीं उतरी।
ये तो कहते हैं कि 370 का हम बात करते थे, राम मंदिर की बात करते थे, वो तो सब हो गया।
उन्होंने और भी अनेकों वादे किए थे जो गरीब जनता को बहलाने फुसलाने का काम किया। उसमें मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं,
आप बहला फुसला नहीं पाए।
नहीं, बहलाई फुसलाई में लोग आ गए। इन्होंने झूठे वादे कर कर जो सत्ता हासिल की वो हासिल कर ली, लेकिन आज जनता में उसका रोष है। इन्होंने वादा किया था कि हम लोगों को पंद्रह लाख रुपए भी देंगे, गंगा की सफाई भी करेंगे, लोगों को दो करोड़ प्रतिवर्ष रोजगार भी देंगे, चिकित्सा भी अच्छी देंगे। इन्होंने अनेक वादे किए, न अपनी कसौटी पे कहीं भी खरे नहीं उतरे। इन्होंने कहा कि हमने बहुत विकास करा, हो सकता है कि इन्होंने विकास करा हो। अभी इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर के बारे में बताया कि अब जो चोर चक्के जो हैं कम हो गए, लेकिन मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, समाजवादी पार्टी की सरकार ने वन डबल जीरो जो थी डायल हंड्रेड करी थी, जो वो पाँच किलोमीटर के प्रति दायरे में खड़ी होती है। ये क्राइम अगर कम हुआ तो ये उसी की देन है समाजवादी पार्टी की।
तो अब तो इन्होंने 112 करके खुद का कर लिया ना उसको।
इन्होंने 112 करके खुद कर लिया। ऐसो ही लखनऊ में मेट्रो ट्रेन जो चलाई थी, बुलेट मेट्रो ट्रेन, वो समाजवादी पार्टी की सरकार ने चलाई थी। उन्होंने उसमें कुल पाँच सात प्रतिशत काम रह रहा था।
क्या करते ये अपनी सरकार लाके उसे बंद कर देते।
नहीं, बंद क्यों कर देते? इन्होंने फित्ता काट के ये कर लिया कि हमने काम करा है, जबकि समाजवादी पार्टी की सरकार ने अनेकों काम किए। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि एक बार जब हिंदुस्तान के अंदर कई राज्यों में ओलावृष्टि हुई थी, ओलावृष्टि होने के बाद भी uttar pradesh एक ऐसा सूबा प्रदेश था जिसके मुख्यमंत्री आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी थे। उन्होंने जब किसानों का नुकसान हुआ था, उन्होंने अपने खजाने से किसानों का कुछ ना कुछ नुकसान भरपाई करने का वादा किया था।
उनके पास खजाना कहाँ से आया?
ये uttar pradesh की जनता का खजाना है।
टैक्स पेयर के पैसों की बात कर रहे हैं आप, ठीक है, सरकार के पैसों की बात कर रहे हैं, लेकिन जनता ने आपको फेल क्यों कर दिया?
जनता का फेल का कारण कहीं ना कहीं आदमी को जैसो झूठे जुमले बताए गए थे।
आप झूठ नहीं बोल पाते।
हम हम सौ बात ना झूठ बोल के हम एक सच बोलना पसंद करते हैं। हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष का कहना है कि हम सौ झूठ ना बोले, हम एक सच बोले, ताकि हम जनता के बीच में फिर दोबारा से जाके खड़े हो जाएं। मैंने अभी आपको भाजपा के बारे में बताया, उन्होंने बताया कि स्मार्ट
ठीक है, आपने कहा, आपने कहा कि सौ झूठ ना बोलकर एक सच बोले, वो हम ज्यादा पसंद करते हैं। तो अखिलेश यादव जी ने, इससे एक सवाल आ गया, पुराना है लेकिन फिर भी आ गया, कि अखिलेश यादव जी ने पहले एक बार कहा था, क्योंकि कोरोना और वैक्सीन को लेकर बार बार जिक्र होता है, ये लोग कल ही कह रहे थे कि सौ करोड़ से ऊपर वैक्सीन लग गई, देश का ये एक बड़ा जो देश ने हासिल किया है। तो ऐसे में ये बताइएगा कि आपने वैक्सीन लगवाई होगी, शुरुआत में अखिलेश यादव जी ने कहा था कि ये बीजेपी की वैक्सीन है, बाद में कहा कि नहीं ये तो सरकार की वैक्सीन है। झूठ क्या था? पहले वाला झूठ बोला था या दूसरा वाला झूठ बोला था?
अखिलेश यादव जी ने जब नई नई वैक्सीन आई थी, लोग कुछ लगवा रहे थे और कुछ नहीं लगवा रहे थे, उस पर लोग बाग भरोसा भी नहीं कर रहे थे कि इसके साइड इफेक्ट होंगे या गलत होगी, लेकिन वो सही साबित हुई, सब लोगों ने लगवाई।
नहीं नहीं, मैं ये जानना चाहता हूं, अखिलेश यादव जी ने जब पहले बोला कि ये बीजेपी की वैक्सीन है, फिर बाद में उन्होंने खुद लगवा ली और बोला नहीं ये तो सरकार की वैक्सीन है, तो पहले झूठ बोला कि बाद में झूठ बोला?
समाजवादी पार्टी पूर्व में जो थी सत्ता में थी, अब वर्तमान में भाजपा की है, uttar pradesh में भी और केंद्र में भी। जो सत्ता में होता है वही सुविधा देने का प्रयास करता है और उसी से उम्मीद लगाई जाती है।
मतलब आपने कहा कि उन्होंने ठीक है सुविधा दी है, उन्होंने वैक्सीन आपको मुफ्त में लगवाई है, ये अच्छी बात है, तो ये तो मान रहे हैं कि वैक्सीन आपने लगवाई, ठीक है। आप लोकदल पे आता हूँ, ये बताइए कि आप किसके साथ हैं? लोकदल जो है, जो किसान आंदोलन चल रहा है, ये एक बहुत बड़ा चेहरा बनकर उभर चुका है और चुनाव में एक बड़ा मुद्दा है। ऐसे में मैं ये जानना चाहता हूं बस कि ये जो किसान यूनियन है, भारतीय किसान यूनियन है, आप इसको साथ लेकर चल रहे हैं, संयुक्त किसान मोर्चा है इसको साथ लेकर चल रहे हैं, या फिर जो मजले किसान है, छोटे वर्ग के किसान है, इनको साथ लेकर चल रहे हैं, आप किसको साथ लेकर चल रहे हैं?
पहले तो मैं ये बता दूं आपको, किसान की कोई जाति नहीं, कोई धर्म नहीं, सभी किसान हैं। अन्य गांवों में सब,
नहीं, जाति धर्म नहीं पूछा मैंने, वो कहाँ पूछा मैंने।
अन्य गांवों में सभी किसान रहते हैं, किसानी पार्टियों को सपोर्ट करते हैं, किसान ही वोट देते हैं, तो सबको साथ लेके चलने का काम कर रहे हैं माननीय जयंत चौधरी जी, सबका साथ।
इससे पहले किसान आपसे नाराज हो गए थे क्या?
नहीं, नाराज नहीं थे। भारतीय जनता जनता पार्टी ने इतना झूठ बोला कि युवाओं को दो करोड़ रोजगार देंगे, किसको दिया, कहाँ मिला? किसी को कुछ नहीं मिला। जनता बहकाए में आ गई, लाइन में खड़े कर दिए सबको, नोटबंदी कर दी कि आतंकवाद भगा देंगे, जीएसटी लगा दी, सबको व्यापारियों को फायदा होगा, किसानों की आय दुगनी करेंगे। इन्होंने तो हाई तिगनी कर दी, आय तो दुगनी नहीं हुई पर हाई तिगनी कर दी।
ठीक है, समझ गया आपकी बात। इन्होंने कहा कि बीजेपी जो है वो दरअसल बरगला कर, जनता को झूठ बोलकर ऐसे ऐसे करके सत्ता में आई, जैसा कि समाजवादी पार्टी के हमारे साथी ने कहा और साथ ही हमारे किसान नेता जो यहाँ पर मौजूद है उन्होंने भी कहा। आप समाज सेवी हैं, समाज के लिए काम करते होंगे, तो समाज के लिए ये बताइए कि ठीक है, नेता लोग अपना अपना पक्ष रख रहे हैं, वो राजनीति का एक अलग सिलसिला है वो जो जारी रहता है, सरकारें बदलती रहती हैं, चेहरे बदलते रहते हैं, सब सिस्टम तो वैसे ही काम करता है। आप इसको कहाँ आंक रहे हैं?
मैं तो वर्तमान सरकार को बिल्कुल हर तरीके से विफल मानता हूँ। एक आम आदमी का परिवार तोड़ दिया, रसोई का खर्च इतना कर दिया कि औरतें रसोई का खर्च पूरा नहीं कर पा रही हैं। यदि किसी
वो तो सिलेंडर दे दिया है इसको कहकर अपनी पीठ थपथपा लेते हैं।
सिलेंडर दे दिया पर उसके रेट ऐसे कर दिए, आज की डेट में नौ सौ सैंतीस रुपये सिलेंडर है।
ठीक है, चलिए, तो इनका कहना है कि सिलेंडर तो दे दिया लेकिन गैस के इतने दाम बढ़ा दिए कि सिलेंडर तो भरवाना ही मुश्किल है भैया। किसी के पास कोई सवाल हो तो वो अपने पूछ सकता है। धीरे धीरे कार्यक्रम में आगे बढ़ते चलेंगे। ठीक है, आपके पास वापस लौट कर आते हैं। ये बताइए कि सिलेंडर दिया, गैस के दाम बढ़ा दिए, सड़क दी, पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, शिक्षा आप कह रहे हैं कि हमने दी दी लेकिन बेरोजगारी का आंकड़ा देखिए। सवाल तो आपसे बहुत सारे हो चुके हैं, आपको नहीं लगता कि आप बैकफुट में हैं और फंसते हुए नजर आ रहे हैं?
बिल्कुल बैकफुट में।
एक बार वो कह रहे हैं कि एक बार झूठ बोल दिया सत्ता में आ गए, बार बार झूठ नहीं चलेगा आपका।
भारतीय जनता पार्टी की कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं है। जो भारतीय जनता पार्टी कहती है वही करती है। और जहाँ तक महंगाई की बात है, महंगाई को केवल डीजल और पेट्रोल पर्टिकुलर नाम लेकर नहीं देखा जा सकता। महंगाई को और सारी चीज़ों को, मुद्रास्फीति को इन होल देखना पड़ेगा। अगर आप डीजल पेट्रोल की महंगाई की बात करते हैं, नहीं, मेरे, मैं जो कहना, मेरी भी सुन लो आप, मेरे, मेरी, मेरा जवाब सुन लो ना।
डीजल पेट्रोल ना देखें,
महंगाई को इन होल देखना पड़ेगा। डीजल पेट्रोल अगर महंगा है तो कपड़ा जूता सस्ता भी है, यानी कि जो महंगाई है उसको इन होल देखना पड़ेगा। और क्योंकि आप जानते हैं हमारे हरदीप पुरी जी लोकसभा में भी बयान दे चुके हैं, हम इसको मानते हैं कि डीजल पेट्रोल में कुछ रेट महंगा है और निश्चित रूप से इसका सरकार, इस सरकार की इस पर निगाह है,
ठीक है, इनका कहने का मतलब है कि पेट्रोल डीजल रुक रुक के डलाया करो, कपड़ा जूता डेली खरीद लिया करो। हाँ,
सरकार की इस पर निगाह है और निश्चित रूप से इसे कंट्रोल किया जा रहा है। और क्योंकि जब इन होल सारी वो दे, देखी जाती है तो ऐसा नहीं है कि डीजल पेट्रोल से ही सारी चीज़ों की महंगाई का आकलन किया जाएगा कि महंगाई बहुत बढ़ गई।
जूता जूता और कपड़ा पहन के जाएं कहाँ? जब गाड़ी में पेट्रोल डलाने का पैसा नहीं तो जूता कपड़ा पहनकर चलें कहाँ?
पैसा सबके पास है, क्योंकि पैसा सबके पास है, क्योंकि आज आप ये देखिए, ये जो हाँ सबके पास है, सबके पास है, और जिसके पास नहीं है उसे सरकार, आप देखो गरीबों को मुफ्त अस्सी करोड़ लोगों को हम मुफ्त राशन दे रहे हैं।
जूता कपड़ा पहन के घर पर बैठ जाएं क्या? पैसा सबके पास है,
आप ये समझो कि जो कोरोना की
मुफ्त राशन किसे दे रहे हैं? जब पैसा है उनके पास तो मुफ्त राशन क्यों दे रहे हैं?
दे रहे हैं, सबको दे रहे हैं।
पैसा तो है उनके पास तो मुफ्त राशन क्यों दे रहे हैं?
वो लोग जो लो, जो लोग ऐसा ना, आप ये समझ लो गाड़ी सब लोग थोड़ी चला रहे, हंड्रेड परसेंट लोगों के पास गाड़ी थोड़ी है, ऐसे
अच्छा ठीक है, ठीक है, गाड़ियां हर किसी के पास थोड़ी ना है, तो पेट्रोल डीजल की समस्या जो हर किसी के साथ थोड़ी ना है। ठीक है,
ऐसा है, मैं अध्यक्ष जी से।
मतलब जितने लोग गाड़ी घोड़ा चलाते हैं उनके साथ समस्या है पेट्रोल डीजल की, बाकी सबके साथ नहीं है। तो जितने लोग घर में खाना बनाते हैं उनके साथ ही गैस और चूल्हे की समस्या है, बाकी किसी के साथ नहीं है। जितने युवा जो है वो नौकरी की तलाश में घूम रहे हैं, समस्या उनके साथ है कि नहीं मिल रहा रोजगार, समस्या उनकी है। इनसे पूछ लेते हैं, भैया कितना विकास हो गया तुम्हारा?
विकास के नाम पे धोखा। मैं मोहित सोम राजपूत, ग्राम बूबखेड़ी। ज़्यादा दूर जा, ये सड़कें देख लो, ये वाली सड़कें देखो पहले। और इस सरकार में अमीर और अमीर बना, गरीब और गरीब बना, शिक्षक
गरीब कहाँ बना? नेताजी अभी अभी तो बोले कि सबके पास पैसा है,
नहीं, जो अमीर था वो अमीर बन गया, जो गरीब था वो गरीब बन गया। अब बात आती है उस सरकार में सड़कें लूटती थी, उस समय पे लोगों के पास पैसा होता था, उस समय के पास हर लोगों के पास पैसा तो होता था, इसमें लूटपाट होती है, पैसा ही नहीं तो लूटेंगे क्या? अब तो कुछ भी नहीं बचा, अब तो कुछ भी नहीं बचा।
तो मतलब ये इसको जस्टिफाई देखिए ऐसे नहीं कर सकते। हाँ ठीक है, बताइए। नहीं कुछ कह रहे थे आप?
मैं ये कह रहा था कि केवल लिंक रोड, जो टोल, जिस रोड पर टोल मिल रहा वे चकाचक है। जो लिंक रोड है गांव को जाने वाली, कस्बों, बड़े कस्बों को जाने वाली, सारी खराब है, सारी गड्ढे हैं। चलो अभी
ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि सड़कों की व्यवस्था उतनी दुरुस्त नहीं है जितनी होनी चाहिए थी। हम्म,
कि हमने इंग्लिश मीडियम बना दिए। हमारे गांव के पास कैलाश नगर स्कूल है, लॉकडाउन से पहले तो वो इंग्लिश मीडियम था, पर आज वो हिंदी मीडियम है, वहाँ बच्चे नहीं जाते पढ़ने के लिए। ये रहे कैलाश नगर वासी,
आपने इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई की, हिंदी मीडियम से?
हमने हिंदी मीडियम से पढ़ाई की है।
ने कर रहे कि नौकरी नहीं मिल रही। अरे काबिलियत होनी चाहिए ना अपने में नौकरी हासिल करने की। पहले बीस लाख में नौकरी मिलती थी, अब काबिलियत से नौकरी मिल।
मिल गई आपको नौकरी, मीठा मीठा खाए खाए कड़वा कड़वा थूक दे। हाँ,
बेरोजगारी इतनी बढ़ गई इंडिया में, हम भी बाहर से है, मैं भी दिल्ली काबिलियत हमारे अंदर भी है भैया।
वो कह रहे हैं काबिलियत होनी चाहिए।
बीटेक की हुई है और अपने कॉलेज का टॉपर हूँ और रिजल्ट नहीं आया भैया। रेलवे में कई पेपर के लिए रिजल्ट नहीं आया अभी तक, तीन साल तक कब तक बैठेंगे भैया? अरे भैया बैठेंगे भैया कब तक, कब तक? देखो सुनो सुनो मैं मिनट भैया, भैया टोटल मिला के बात बताओ, किसान के लिए और गरीब आदमी के लिए बीजेपी ने करा क्या?
नहीं नहीं, आपस में नहीं, आपस में नेता था।
सही तरीके से कोई आदमी जवाब दे दो।
ठीक है, तो आपसे सवाल हो रहे हैं, आपसे, आप पर सवालों के बाण जो चला रहे, खड़े नहीं होना भैया, बैठ जाएंगे लपक के, कुर्सी बिल्कुल नहीं छोड़ना। हाँ
सवालों के जवाब देने को तैयार हूं ना, मैं कह तो रहा हूं।
नेताजी आज बिल्कुल दुरुस्त होके आए, बाकायदा कलफ वलफ लगा के, ठीक है, बेहतरीन। हाँ
आज अब सुनो भाई, सुनो ध्यान।
नहीं नहीं, देखिए जनता ये समझिए कि जनता के, जनता के पास इस वक्त जो मौका है वो सब फिर नहीं मिलता पांच साल। ये जो चुनाव से पहले का जो समय होता है तब नेता आपके सामने बिल्कुल नतमस्तक खड़े होते हैं, तो पूरा मजा लीजिए इस चीज का। ठीक है,
भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2014 से केंद्र में है और 2017 से uttar pradesh के अंदर है। इससे पहले लगातार जो भी सरकारें रही हैं, किसी ने भी नीतिगत फैसला नहीं किया है। हमने ये कह रहे किसानों के लिए, uttar pradesh की अगर मैं बात करूं तो मैंने बताया था कि छियासी लाख किसानों का सत्रह, दो हज़ार सत्रह में सरकार आते ही सबसे पहला निर्णय, सबसे पहला निर्णय
नहीं नहीं, रुके रुकिए रुकिए रुकिए, सब सब पर सब बात होगी। हाँ हाँ बताइए।
थारे से बात नहीं कर रहा मैं, सत्तर मैं छियासी
अरे नेताजी नाराज नहीं होते, जनता है बोल रही है।
मैं ये कह रहा हूं, मैं आपकी पर्सनल बात नहीं कर रहा, आप मैं पर्सनल बात नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, सुन लीजिए, सुन, नहीं रुकिए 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 रुकिए, नहीं नहीं रुकिए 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 रुकिए, एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नहीं बैठा, नहीं माननीय बैठ, बैठिए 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 बैठिए, ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता। एक सुनिए, एक तरीका होता है, आप जब वो जवाब दे रहे हैं तो उनका भी जवाब आप सुनिए, नहीं ऐसे मत करिए, जवाब सुनिए। हाँ,
छियासी लाख किसानों का छत्तीस हजार करोड़ रुपया माफ किया है और फसल बीमा योजना हमारे द्वारा लाई गई है। सोयल हेल्थ कार्ड हमने दे करके ज़मीन में क्या लगना चाहिए वो, और जमीन किसान की आमदनी दुगनी कैसी हो, इसके लिए 2014 से लगा के अगर 2021 के न्यूनतम समर्थन मूल्य को आप देखोगे तो डेढ़ गुना से दो गुना है प्रत्येक फसल का। सुन लो यार, सुन लो बात, सुन लो पहले। प्रत्येक फसल का डेढ़ गुना से दो गुना है, ठीक है ना जी। और जो ये सोयल हेल्थ कार्ड है, इसके द्वारा किस जमीन में किस प्रकार की दवाई, किस प्रकार का खाद ये लगना चाहिए, ये दिया। और जितने भी कृषि इक्विपमेंट्स हैं, कृषि के
आप जब आप जब तमाम बातें कर रहे हैं तो सपा के नेताजी मुस्कुरा क्यों रहे हैं?
मुस्कुरा क्यों रहे, करा हमने।
मैं आपका ध्यान कुछ समय के की तरफ ले जाना चाहता हूं कि जब जब हिंदुस्तान के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार होती है तो आप आकलन करना कि आतंकवादियों के कितने हमले होते हैं, चाहे वो रघुनाथ मंदिर हो, चाहे अमरनाथ मंदिर हो, चाहे कंधार का हाईजैक हो, चाहे संसद का मामला हो, चाहे कारगिल का मामला हो और चाहे पुलवामा कांड हो। ये किस किस की सरकार थी? ये जब जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार हुई, जब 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 आतंकवादियों की गतिविधियां बढ़ी है। अगर आप आकलन करें, अभी इन्होंने भ्रष्टाचार की बात कही, भ्रष्टाचार में अगर कोई आरोप हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पे लगा दे और साबित कर दे, आरोप तो कोई भी लगा दे, सिद्ध करना होता है, उसे सिद्ध करें। अगर वे सिद्ध करेंगे, अब लोग ईडी का छापा पड़ जाता है, वो सरकार आपकी चल रही है। कहीं भी तेरह ग्राम और छः ग्राम अगर चरा सा ड्रग्स मिलती है, वो कई दिन तक, बीस दिन तक टीवी की हेडलाइन रहती है। और कभी मुद्रा पोर्ट पर गुजरात के अंदर तीन हजार क्विंटल अगर हीरोइन पकड़ी जाती है, वो कुछ समय के चलने के बाद वो बंद हो जाती है, उनका नाम नहीं लिया जाता।
ठीक है ठीक है, आपने आपने ठीक है ठीक है ठीक है।
सुनो, जनता ने जन, जनता ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लीडर बनाया था, वे अंबानी के और अडानी के डीलर बन गए हैं।
आपके जो चाचा श्री हैं शिवपाल सिंह यादव जी, वो अलग हो गए हैं। उन्होंने कहा कि ठीक है मिलेंगे मिलेंगे मिलेंगे, अभी तक तो मिला हुआ नहीं। ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपके वोट काटने की भी कर सकते हैं वो काम, वोट काट भी सकते हैं आपके?
समाजवादी पार्टी का नारा है जोर जुलम की टक्कर पर संघर्ष हमारा नारा है।
नहीं, वो भी समाजवादी अपने आप को कहते हैं, आप भी समाजवादी हैं, तो समाजवादियों को समझ में कहां से आएगा कि किसको वोट करें?
समाजवादी पार्टी केवल आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के साथ है, उन्हीं को समर्पित रहेगी और उन्हीं का झंडा डंडा उठाएगी और अखिलेश यादव जी को वोट करेंगे। अगर चाचा शिवपाल जी पार्टी में आ रहे हैं, वेलकम है, स्वागत है। हमने कहा कि अनेकों दलों से, हम छोटे दलों से गठबंधन कर रहे हैं।
मुलायम सिंह यादव जी का तो आशीर्वाद दोनों तरफ है।
वे ऐसी स्थिति में हैं क्योंकि वे भाई हैं और उन्होंने बड़ा संघर्ष किया पार्टी के लिए, लेकिन
बड़ा संघर्ष किया फिर भी पार्टी से आपने अलग कर दिया शिवपाल सिंह यादव जी को।
हमने नहीं अलग किया, वे खुद अपनी मर्जी से गए हैं।
बुलाने की कोशिश की आपने?
महाभारत में देखो,
बुलाने की कोशिश की आपने? आप कह रहे हैं बड़ा संघर्ष किया पार्टी के लिए, जिसने संघर्ष किया आज वो छोटी पार्टी लेकर घूम रहा है।
हाँ, वो घूम रहे हैं क्योंकि वो अखिलेश अखिलेश यादव जी के अंदर वो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का विवेक है कि उनके परिवार का मुझे लगता है कि शायद बुला लेंगे, शायद परिवार का समझौता होने जा रहा है 22 नवंबर को।
आपने बुलाने की कोशिश क्यों नहीं करी? ये विवेक है कि नहीं बुलाएंगे? नहीं, ठीक है, राजनीतिक पार्टियां पब्लिक डोमेन में है, आपका पारिवारिक मसला क्या हो सकता है इसमें?
मैं आप लोगों को,
आप जनता के लिए काम करते हैं कि परिवार के लिए काम करते हैं?
हम जनता के के लिए काम करते हैं। रही, मैं बता दूं कि राजनीतिक पार्टियों में कभी दो द्वेषहीन भावना नहीं होती, मनभेद हो सकते हैं, मतभेद नहीं होते। अभी बता दूं कि बसपा का भी और समाजवादी का भी गठबंधन हुआ था, ये तो चाचा और भतीजे हैं, इनका भी गठबंधन होगा, ये भी एक दूसरे के संपर्क में रहेंगे।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि ठीक है गठबंधन होता रहता है चुनाव से पहले, ठीक है, इस बार आपका आपका भी गठबंधन हो गया है, लेकिन एक सवाल है मेरा, ठीक है यहाँ तो ठीक है कि पश्चिमी uttar pradesh में समझ में आता है, आपका प्रभाव भी है, लेकिन आपको नहीं लगता कि चुनाव खत्म होने के बाद छोटी छोटी पार्टियों को हमने देखा है, पीछे इतिहास में भी देखा है कि बड़ी पार्टियां इस्तेमाल करने के बाद फिर छोड़ देती हैं,
देखो, राष्ट्रीय लोकदल पार्टी बड़ी पार्टी है, छोटी पार्टी नहीं है। हम
लेकिन प्रभाव कम होता चला गया समय के साथ, इसलिए कह रहा हूँ।
ये भारतीय जनता पार्टी ने पब्लिक को बहकाया और अब की बार पब्लिक बहकाए में नहीं आ रही। अभी आपको बता दूं, ये बता रहे थे हमारे नेताजी कि विकास बहुत किया है, इतना विकास किया है, बेरोजगारी पे तो बात नहीं करते, बेरोजगारी पे बात नहीं करते।
करते हैं भाई।
अभी uttar pradesh में, पूरे देश में कोरोना काल में कितने लोगों की मौतें हुई, कितने लोगों की लाशें गंगा में तैरी, ये भी देखा है, ये भी सभी चैनलों ने दिखाया। तो कब्रिस्तान और शमशान की बात लेके सरकार आई थी, देखो क्या हाल बना दिया, वो हाल जनता का इन लोगों ने किया।
नहीं, समस्या बताइए ना, क्या किया?
समस्या ये है कि ये बोलते थे कब्रिस्तान बनवा दिए अखिलेश जी ने, हम शमशान बनवाएंगे। शमशान में लोगों की लाश को अंतिम संस्कार के लिए भी लाइन में लगना पड़ा, कहाँ पर करवाया इन्होंने विकास?
ठीक है, इसका समाधान क्या है आपके पास?
समाधान अगर हमारी सरकार आएगी हम इसमें बेहतर स्थिति करेंगे।
आपकी सरकार आएगी कि सपा की सरकार आएगी?
गठबंधन की सरकार आएगी, गठबंधन की सरकार।
ठीक है, मुख्यमंत्री बनने का मौका है, चांस है कुछ?
जो तो जी बड़े नेता तय करेंगे कौन।
नहीं, जब देवगौड़ा साहब प्रधानमंत्री बन सकते हैं इस देश में, तो इस देश का जो लोकतंत्र है वो तो बड़ा शानदार है। तो आपको लगता है कि कोई बाई एनी चांस एक ऐसा कुछ मौका लग सकता है कि प्रधानमंत्री आपका, मुख्यमंत्री जो है वो आपके नेता बन जाए?
इस पे हम कोई टिप्पणी नहीं करना चाहते, इस तो बड़े नेता तय।
ठीक है, आप टिप्पणी कर दीजिए, आप बड़े नेता हैं, आप टिप्पणी कर दीजिए इस पर कि एनी हाउ कोई ऐसा मौका, कोई चांस लगता है कि इनको आपको मुख्यमंत्री बनाना पड़ जाए, इनके नेता को, तो ऐसी कोई विकल्प खुला है आपके पास?
ये सीटों के ऊपर बंटवारा होगा कि जिसकी जितनी सीटें जीत के जाएंगे उसी के अनुकूल जो है मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री बनेंगे। लोकदल जो है एक क्षेत्रीय पार्टी है, ऐसी बात नहीं है। अब जब उसका वर्चस्व कुछ बढ़ा है,
अगर सीटों का गणित कुछ ऐसा फंस जाता है कि अगर इनके हटने से आप नहीं आ पाते सरकार में, सत्ता की नहीं आप संभाल पाते चाबी, तो ऐसे में अगर ये कह देते हैं कि नहीं भैया हम रहेंगे तो हमको दो, जैसा कि महाराष्ट्र में हुआ शिवसेना के साथ, कांग्रेस के साथ, एनसीपी के साथ, तो वैसा अगर इन्होंने तिगड़म भिड़ा दिया तो आप फंस जाएंगे फिर।
ये तो इनका सोचने का विवेक हैगा। मैं बता देना चाहता हूँ कि अगर मैं चाहूँ कि मैं अमेरिका का राष्ट्रपति बन जाऊँ, मैं सोच ही तो रहा, सोचने में तो कुछ लग ही नहीं रहा।
अच्छा, बता दिया इन्होंने कि सोच रहा है, सोचने तो भैया ऐसा मुमकिन थोड़ी ना है। ठीक है, तो आप सोचते रहिएगा, बाकी जनता भी हमारे सामने है। ठीक है, उंगली आपके हर बार उठ जाती है, बहुत सवाल है आपके पास। हाँ,
नेताजी ने एक बात कही थी अभी नुको अखिलेश हमारे समाजवादी के बच्चे जी कहने लगे झंडा भी उठेगा टंडा भी उठेगा, तो मैं रिक्वेस्ट है मेरी, झंडा उठा लो पर टंडा ना उठाइयो।
नेता तो सभी हैं, कौन से नेताजी? ठीक है, ऐसा नहीं, ठीक है, ठीक है, क्या?
झंडा और डंडा, झंडा और डंडा कहा था, झंडा उठा लो डंडा ना उठाइयो।
हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ हाँ,
बिजली के लिए माननीय अध्यक्ष जी से है कि तीन थर्मल प्लांट बिजली
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सवाल करना है, सवाल का। हाँ,
थर्मल प्लांट हमने लगाए थे दो हज़ार
आपने, आप, अरे नेताजी रुकिए, आप रुकिए, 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 रुकिए। अब आपका सवाल कैसे, आपके लिए बैठे हुए हैं ना, आपका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, आपके लिए बैठे हुए हैं, आप फिर सवाल कैसे कर पाएंगे? ठीक है, अब आप बुजुर्ग हैं, आपने तो कई पार्टियां आती देखी, जाती देखी, सब कुछ देखा, आप यहाँ के स्थानीय होंगे। यहाँ पर कौन सी पार्टी ऐसी रही जिसने आपके लिए थोड़ा बहुत कुछ गुड़ मक्खन टाइप कुछ काम किया हो?
नहीं तो कुछ नहीं मिल रहा किसी भी। मैं तो सारे ऐसे
आपने तो बड़ी पार्टियां देखी, आते जाते आते, सरकार वहीं की वहीं रहती है, पार्टी बदलती रहती है। किस पार्टी ने आपके लिए?
कोई सोच रहा नहीं किसान के बारे में, किसान के बारे में कोई कुछ नहीं सोच रहा। पाँच छः साल तो हमारा वही का वही भाव है, कुछ नहीं बढ़ा गन्ने का भाव। मैं कहूँ
ठीक है, हाँ,
सुनो, समाजवादी की पार्टी में चालीस चालीस रुपए दो दो योजना लो बढ़े। उससे पहले बताओ, अब इन्होंने पाँच साल हो गए भारतीय जनता पार्टी को, क्या रुपये बढ़े? पच्चीस रुपये अब का बढ़े पाँच साल बाद। अच्छा जी, अब मैं बिल पे बताना चाहूँगा, बिल पे मैं किसान साल भर हो गया मरन लग रहे। एक बार जाके इन्होंने पूछा है कि मतलब क्या मजबूरी जो मैं किसान नहीं चाहते बिल ना लगे, इस स्कूल में हम पढ़ना नहीं चाहते, जबरदस्ती एक्सपीरियंस फील के यहाँ पढ़वा का मैं ये पूछना चाह रहा मैं इनसे, भारतीय जनता पार्टी वालों से, अगर हम यहाँ नहीं
कानून कहाँ, वो तो स्टे लगा हुआ है उन पर, उसको छोड़िए, उस पर कहाँ जा रहे हैं आप?
तो उनकी कम से कम उन्हें ठत्ते तो बाहर गए थे, ऐसा मैं साल भर से वहाँ पड़े किसान मरन लग रहे, किसी ने जाकर पूछा भाई क्या दर्द था रे, ये गल वार्ता कहाँ होते, कोई भी नहीं बीच में खनन हो रहा सारा मामला, बताओ हुआ क्या कोई?
वार्ता होती तो है सरकार के साथ। ठीक है, हाँ जी, क्या कह रहे हैं आप?
जिस नंबर से उन्होंने कहा मेरे पे कॉल करो, मैं एक कदम की दूरी पे, वो नंबर ही नहीं मिला आज तक उन किसानों को। वे वहाँ आते ही नहीं, वे सुनते ही नहीं।
बड़े नेताओं के बीच की बड़ी बड़ी बातें होती हैं, आप कहाँ?
बड़ी बड़ी भी बातें होती, बातें तो बड़ी बड़ी ये करें, ये दो दो करोड़ रोजगार दे थे, स्मार्ट सिटी बनावे थे।
राकेश टिकैत साहब सीधे सरकार के साथ बैठकर बातचीत कर लेते हैं। ठीक है, ठीक है, स्मार्ट सिटी भी आपको ठीक है, उस पर आऊंगा मैं, वापस आऊंगा। ठीक है, वो बता रहे हैं कि इतनी सरकारें हमने आती जाती देख ली, किसान के लिए कुछ काम नहीं हुआ और बीजेपी को बड़ा कोसने का काम कर रहा है। लेकिन इससे पहले 2017 की बात करूं तो आप ही किसानों ने ही तो वोट देकर इनको जितवाया है, तो एकदम से आज कोस रहे हैं। एक समय जितवाया था, आखिर में कहीं साइलेंट वोटर की तरह धीरे से वोट देने का इरादा तो नहीं है?
ऐसा कोई इरादा नहीं।
क्योंकि आखिरी में क्या होता है कि राजनीतिक पार्टियां क्या करती हैं, चुनाव से दो महीने पूर्व ऐसी घोषणाओं का एक सिलसिला शुरू करती हैं, उस अगर सिलसिले में आप फंस गए तो, तो फिर वोट गया।
नहीं, ऐसा है, झूठ एक बार ही चला, दोबारा नहीं चलता। अभी मैं मौके का ही झूठ बता रहा हूँ। अभी हमारे अध्यक्ष जी ने कहा कि हमने पचास परसेंट से लेकर सौ परसेंट तक, डेढ़ गुणे से दो गुणे तक के रेट किए। यदि डेढ़ गुना रेट गन्ने का किया होता तो तीन सौ पंद्रह अखिलेश जी छोड़ गए थे इससे पहली सरकार में, तो डेढ़ गुना हो गया चार सौ बहत्तर रुपये पचास पैसे।
अच्छा, एक चीज बताइए, ये किसानों के बीच में ये अखिलेश जी के लिए एकदम से निर्मम भाव कैसे आ गया?
नहीं, भाव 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 नहीं है।
2017 से पहले के किसानों की समस्याएं नहीं थी?
अखिलेश कोई से भी आ रहे हैं, हमें तो झूठ बोल के आ रहे।
अच्छा, अखिलेश यादव भी आए थे, वो भी झूठ बोल कर आए थे।
उन्होंने भी झूठ बोला, उन्होंने क्या सच
तो आपने अपने नेता को समझाया लोकदल वालों को कि आप जो झूठ बोल कर आए थे उनके साथ आप हैं?
नहीं, मैंने कह रहे कि हम सुधर का है, जिसे कह रहे हम सुधर का है, भाई क्या करे, सबरा एक डब कुआ एक डब खाई। समस्या यह है, यू ज्यादा खतरनाक गहरा हो रहा है अब जब कुआ, या कंपनियों की सरकार होगी जो अब चल रही। दिक्कत क्या है, किसानों का केसीसी में से पैसा कट जा, फसल बीमे का किसी एक को बीमा मिला हो तो मुझे बता दो पूरे जिले में।
माने आम आदमी पार्टी नई पार्टी आ रही है, उसके लिए क्या विचार है?
सोचेंगे क्या क्या लाभ है अपने घोषणा पत्र, कर सके नहीं कर सकते, किसान सोचेंगे जिससे किसानों का रुख होगा।
कांग्रेस क्या, कांग्रेस को लेकर क्या सोचा?
कांग्रेस ने तो गड्ढे में तारे।
ठीक है, तो कांग्रेस को लेकर तो बिल्कुल जीरो है। आम आदमी पार्टी के लिए विचार करेंगे, सोच विचार करेंगे। सपा के साथ खुलकर नहीं है क्योंकि आरएलडी इनके साथ है, लेकिन फिर भी खुलकर नहीं है, कहीं ना कहीं शंकाओं के जो बादल है वो भी नजर आते हैं। जी ठीक है, बताइए।
जब कोई खिचड़ी पकती है ना, उसका एक चावल निकाल के देखते हैं खिचड़ी पकी नहीं पकी। मैं अंकल जी से बात नहीं नहीं मैं बता देता हूँ।
आप कवि हैं, आप बड़ा बढ़िया से घुमा फिरा के माहौल बना के बात करते हैं। हाँ बताइए।
हाँ, माननीय अंकल जी हैं सुधीर सैनी जी, भाजपा से हैं, हाँ सम्मानित व्यक्ति हैं। विक्रम सैनी जी पाँच साल पहले गांव में हाथ जोड़ के आए थे, आज तक गांव में नहीं आए, भूखड़ी जनता बैठी हुई है। ठीक है, श्यामलाल बच्ची सैनी जी, चाहे प्रत्याशी हो या ना हो, कोई मर रहा है जब दुख सुख में जा रहे हैं, कोई कोई काम प्रोग्राम कोई वैसे बुला रहा है लड़की की शादी में, उसमें जा रहे हैं। तो विक्रम ये कहा भाई हम ये काम करेंगे, विक्रम सैनी जी ने खुद कहा था मैं आता रहूँगा, आप मुझे लोग बुलाते रहना, ये सड़कें बनेंगी, ये रजवाई की पटरी बनेंगी, ये सारे काम होंगे। आज तक नहीं आए अंकल जी, अंकल जी नहीं आए। जन नहीं, आप बोल, आप बोल सकते हो, इलेक्शन आ रहा है, अब इलेक्शन आ रहा है तो अब बन रही है।
ठीक है, नहीं ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, वो अपना अपना ठीक है, पर्सनल है, ठीक है, ठीक है। हाँ
हाँ जी, मैं एक बात पूछना चाहता हूँ जी, जो भी नेता
ठीक है, अरे नेताजी, नेताजी ठीक है, बोल दीजिए, हाँ बोल दीजिए, हाँ ताऊ बताइए।
जो सी सरकार आई, कोई सी भी सरकार आई, या बेईमानों का कर्जा माफ करे भाई।
अच्छा प्रधान जी, आप प्रधान हैं?
हाँ, मैंने कह रहा बेईमानों का तो कर्जा माफ।
गाँवों में ये बड़ी दिलचस्प चीज है कि जो प्रधान होते हैं उनको नाम उनका बदल जाता है, सिर्फ प्रधान रह जाता है। <laughs> प्रधान जी, हाँ बताइए प्रधान जी।
मैं, मैं बता तो रहा, जो भी कर्जा माफ होगा, जो बेईमान है ले, ले लिया, बैंक से ले लिया, कहीं से ले लिया, सोसाइटी से ले लिया, देते हैं नहीं, घर लेके बैठ गए, कर्जा उनका माफ रहा, बैंक को भर रहे हैं। लेकिन जो किसान, हम गरीब जनता जो लेकर टाइम पे देरी ले रही,
आप तो प्रधान हैं, आप तो विधायक जी के साथ साथ में बैठ के चाय नाश्ता करके बतिया सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। बातचीत करी आपने, चर्चा करी, समस्याओं को रखा?
चर्चा तो आज तो मौका मिला, चर्चा तो आज मिला मौका। आज
नहीं, विधायक जी के साथ आपने बातचीत करी, समस्याएं उनको बताई?
विधायक कौन सुन रहा, कोई नहीं सुनता।
आपकी नहीं सुन रहा तो जनता की क्या सुनेगा?
जनता के बस जनता वीरान क्यों है, परेशान क्यों है? और नहीं तो फायदा तो सब किसान को होना चाहिए, गरीब को सबको होना चाहिए ना उसका।
ठीक है, ये मैं विक्रम सैनी जी के लिए बार बार सुन रहा हूँ, जो यहाँ के विधायक हैं, उनको लेकर लोग थोड़ा सा आशंकित हैं। क्या है ये?
मेरे ख्याल से तो
उन बार बार ये दो तीन लोगों ने अभी बताया और उससे पहले भी मैंने कुछ लोगों से बात की कि विक्रम सैनी साहब लोगों से मिलने नहीं आए।
मेरे ख्याल से तो पर्टिकुलर उस पर बात नहीं करनी चाहिए। इन लोगों ने भी जो समर्थन किया था, विक्रम सैनी को समर्थन नहीं किया था, भारतीय जनता पार्टी को समर्थन किया था। और भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता रोजाना प्रत्येक दर पर दस्तक देता है। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता लगातार लगा हुआ है। और जो काम,
मतलब विधायक जी से कोई वो ना रखे हम लोग उम्मीद।
मैं व्यक्तिगत किसी के बारे में कुछ नहीं कहना चाहता ना, उसके बारे में
नहीं नहीं, मैं विधायक जी की बात करूं, मतलब विधायक जी से कोई उम्मीद नहीं रखनी।
उम्मीद रखनी चाहिए, वो भी अपने स्तर से काम कर रहे हैं। किसी के साथ हो सकता है उनकी संवादशीलता ना हो, किसी के साथ हो, ले, लेकिन मुझे लगता है कि
विधायक जी पर ये चीज कैसे शोभा देती है महाराज कि विधायक जी के साथ किसी की बनती है, किसी के साथ नहीं बनती है, जिनके साथ नहीं बनती है।
नहीं, संवेद, मैं मैंने संवाद, संवाद की बात कही, संवाद की बात कही, बढ़ने की बात
हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ
अभी इन्होंने विकास की बात कही।
नहीं कही। आप शब्द को गलत ले जाओ।
ठीक है, हाँ नहीं आप क्लियर कर दीजिए मैंने जो गलत।
मैंने ये कहा कि संवाद, संवादहीनता हो सकती है, कहीं हो रही हो, मतलब किसी से संवाद ना हो पाया हो, वो एक अलग बात है, किसी से ज्यादा हो गया हो।
तो इसमें गलती किसकी है?
मैं ये कह रहा हूँ गलती है तो भरेंगे, उसकी बात छोड़ दो।
आप ही की तो गलती, आप ही भरेंगे क्या फिर?
नहीं, हम लगातार लगे हुए, हमारी पार्टी, सुनो सुनो, यहाँ
अगर नेता और जनता के बीच, अगर संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति के बीच और जनता के बीच अगर संवाद स्थापित नहीं हो पा रहा है तो इसमें दरअसल नेता की गलती है।
यहाँ चुनाव,
और आपने कहा कि वो नहीं हो पा रहा तो वो भरेंगे, आप अपने आप को ही गलत ठहरा रहे हैं।
यहाँ यहाँ चुनाव परिवारों के और व्यक्तियों के नहीं है, यहाँ चुनाव पार्टियों के चुनाव हैं। और यहाँ चुनाव भारतीय जनता पार्टी, समाजवादी, बहुजन समाज पार्टी, लोकदल के अंदर चुनाव होना है, यहाँ व्यक्ति का चुनाव नहीं होता। और इसीलिए इस, इस क्षेत्र की जनता भी और सारी जनता भारतीय जनता पार्टी के कामों से खुश है। भारतीय जनता पार्टी का जो भी प्रत्याशी आवेगा, ये तो इन्होंने बुला के रखे दो चार, ये केवल, केवल इस क्षेत्र में बीस लोग ही नहीं रहते, यहाँ, यहाँ जो, यहाँ जो भी
ठीक है, एक मिल गया, ठीक है, ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
हमें भारतीय जनता पार्टी से खुश।
ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है, आपके भी मिल गए, ठीक है, हाँ
नहीं है, कोई दिक्कत नहीं।
तो मेरा मतलब यह है कि यहाँ पार्टी बेसिस पर चुनाव होगा और भारतीय जनता पार्टी का जो भी कार्यकर्ता आएगा वो निश्चित रूप से यहाँ जीतेगा। और जहाँ तक विधायक जी की बात है, उनकी, उनकी अगर कहीं थोड़ी बहुत कमी है तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता उसे पूरी करने के लिए लोगों के बीच में हर वक्त। हम इनके बड़े नेताओं की बात कर रहे हैं, इन्होंने केवल तुष्टिकरण के आधार पर कहा, हमने सबको बिना किसी भेदभाव के जो भी सरकार का लाभ है वो
ठीक है, देर सवेर देर आए दुरुस्त आए आ ही गए, हिंदू मुसलमान इन्होंने कर दिया। कह रहे हैं कि आप जो है तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, पोलराइज करते हैं।
भारतीय जनता पार्टी केवल हिंदू की राजनीति करती है, मुस्लिमों कम करती है।
आप करते हैं मुस्लिमों की राजनीति।
हम सेकुलर लोग हैं, हम हिंदू की बात करते हैं और मुसलमानों की बात करते हैं। रही 2013 की बात, वो ऐसी परिस्थिति थी, सब लोगों में एक भड़काऊ मामला आ गया था और शुरुआत इधर से हुई थी। जो फिलहाल दंगा के आरोपी थे उन पर सिद्ध भी हुए, चाहे वो विक्रम रहा हो, सुरेश राणा रहा हो, संगीत सोम रहा हो, इन लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया,
आप सरकार चलाने में सबल नहीं थे तभी दंगा हो गया।
लेकिन हम सफल थे। हम बता दें कि हम पे एक आरोप लगता है कि हम समाजवादी पार्टी केवल मुस्लिमों की पार्टी है, लेकिन मैं कह देना चाहता हूं समाजवादी पार्टी एक ऐसा गुलदस्ता है जिसमें सभी समाज के लोग उसमें जुड़े हुए हैं और ये ऐसा गुलदस्ता है सभी तरह के फूल खिलते हैं, चाहे उसमें सैनी हो, पाल हो, कश्यप हो, प्रजापति हो, नाई, तेली, धोबी, उपाध्याय, जो भी, ऐसा कोई भी समाज नहीं है। लेकिन
यादवों का जिक्र नहीं किया आपने, यादव का जिक्र नहीं किया आपने सर।
सब है उसमें, अति पिछड़ी समाज के लोग हैं, उसमें जाट भी हैं, यादव भी हैं, कुर्मी भी हैं, सब लोग हैं।
लेकिन जब आपके जिलाध्यक्षों पर नजर डालते हैं तो ज्यादातर यादव नजर आ जाते हैं, ये क्यों हो जाता है ऐसा?
नहीं, हमारे यहाँ पे स्वर्ण जाति के प्रमुख
यहाँ की बात नहीं कर रहा हूं मैं, सभी जिलाध्यक्षों की बात कर रहा हूं।
साणपुर में गुज्जर है, शामली में चौधरी है, सान
अवध क्षेत्र में, पूर्वांचल क्षेत्र में अस्सी प्रतिशत यादव नजर आ जाते हैं। हाँ, यादव ही है वहां पर महाराज, और भी जाते हैं
इन्होंने
नहीं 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 है, लेकिन वहाँ कुछ कुछ ज़्यादा
वहां पर। आप मानते हैं कि हाँ थोड़ा बहुत प्यार मोहब्बत है यादवों से ज्यादा, ठीक है जी, ठीक है, बढ़िया है।
नहीं नहीं
हाँ, नहीं पहले आपने जी बोल दिया तो ठीक है, बढ़िया है, जुबान पर आ जाता है सच।
माननीय समाजवादी के प्रवक्ता ने जो है दंगों की बात की है।
आप वहीं अटक के रह गए, आपकी सुई वहीं अटकी हुई है।
नहीं, मैं उसका जवाब देना चाहता हूँ। मैं उसका जवाब ये देना चाहता हूँ कि इनके शासन में कानून व्यवस्था इतनी खराब थी, बहन बेटियों के साथ लगातार छेड़छाड़ की जा रही थी और उस छेड़,
आपके शासन में लखीमपुर खीरी हुआ है।
हाँ, उसका भी, उसका भी जवाब दूंगा मैं, पहले इसका जवाब दे रहा।
हाँ,
लगातार छेड़छाड़ की जा रही थी,
मैं पीछे क्यों जाऊं, मैं अभी वर्तमान सरकार की बात करूंगा। आपके राज में हाथरस जैसा कांड हुआ, लखीमपुर खीरी जैसा कांड हुआ, उसमें गृह राज्य मंत्री जो हैं वो अभी तक पद पर सवार हैं। जो पद पर हैं, गृह राज्य मंत्री अगर पद पर हैं, उनका बेटा गिरफ्तार है, तो आप ये बताइए कि निष्पक्ष जांच कैसे हो सकती है? दिल पर हाथ रख के बताइएगा कैसे हो सकती है?
निष्पक्ष जांच हो रही है, पूरा प्रदेश
अगर गृह राज्य मंत्री खुद हूं, अगर अगर पिता कोतवाल है तो बेटा काहे अंदर हो जाएगा भैया?
वो अंदर ही है लगातार। आपको, आपकी जानकारी में नहीं है। उनका, उनका बेटा, उनका बेटा,
मेरी जानकारी में सब कुछ है। अगर पिताजी गृह राज्य मंत्री हैं तो बेटे को किसके, किस, ऐसा मुझे बता दीजिए, किस एसपी की, किस दरोगा की, किस एजेंसी की इतनी हिम्मत है जो गृह राज्य मंत्री के सामने उनके बेटे पर मुकदमा ठुसवा के अंदर करवा दे?
उनका बेटा, जब सुनोगे तो सुनोगे जब तो बताऊंगा ना। यहाँ पक्षपातपूर्ण आधार पर कार्रवाई नहीं होती।
अरे नेताजी प्रैक्टिकल बात करिए, आपके भतीजे का चालान ना काट पाए कोई, वो तो फिर भी गृह राज्य मंत्री का बेटा है।
यहाँ कानून, यहाँ
हाँ,
क्यों चालान क्यों नहीं?
उसके खिलाफ मुकदमा हुआ, जबकि वो दोषी तो जब होगा, जब जांच इन्वेस्टिगेशन होगी, अगर दोषी है तो जेल जेल तो गया, पकड़ा गया, और उसकी लगातार
पांच दिन बाद जेल गया, पांच दिन में सबूत मिटाने में दो घंटे लगते हैं, आपने पांच दिन लगा दिए, पांच दिन लगे आपको सबूत मिटाने में।
कोई सबूत नहीं, कोई कोई सबूत कोई नहीं मिटा सकता। यहाँ की कानून व्यवस्था इतनी दुरुस्त है, यहाँ की पुलिस निष्पक्ष रूप से इतनी काम करती है, एसआईटी उसकी जांच कर रही है और निश्चित रूप से लगातार आपको पता है कि अब भी दोबारा रिमांड पर लेकर सारी पूछताछ की बात करी जा रही है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ,
किसानों का नौ हजार रुपये में कनेक्शन हुआ करे था ट्वेल्व का, आज सवा लाख में। अभी सत्ता के जो हमारे पूर्व अध्यक्ष जी वो बता रहे थे कि सबके पास पैसा है। पैसा तो जब वो नोटबंदी करी जब कटवा लिया था। अब भाज, भाज हाँ था सबके
उससे पहले था आपके पास, तो आपने बदलवाया क्यों नहीं नोट?
बदलवाने लाइन इतनी लंबी लग जाती, सुबह ही जावे तो रोटी मिले नहीं थी, फिर घर आ ले थे रात को।
चलिए वो एक अलग चीज, वो एक राष्ट्रीय लेवल का वो अलग चीज है। हाँ
ये जो यूँ कह रहे हैं कि, कि सुनो कि देश और प्रदेश दोनों की सरकारें फेल हुई इस वास्ते। मोदी ने कहा कि पीएम निधि चलाई इन्होंने, कितने आदमियों को मिली? अपने गांव की बढ़ चुकी बता रहा उसमें बीस क्या तीस परसेंट लोग बचे जिनकी पीएम निधि नहीं आई। किसी की एक किस्त आई तो दूसरी आई नहीं, अब तक आई नहीं है। क्यों बदला? फिर ये कह रहे हैं फसल बीमा, फसल बीमा के दो सौ रुपये बीघा हर किसान के केसी में ही बैंक में से काट लिए जाते। मगर आज से तीस साल पहले हमारे यहाँ एक हज़ार बीघे से भी ज़्यादा का पानी भर गया, उसमें निकाल नहीं हुआ पानी का, बिल्कुल सारी फसलें चौपट हुई, ईख की भी और आपकी धान की भी। बैंक में गए, उन्होंने कहा सारे ज़िले को इसमें बाढ़ग्रस्त घोषित करा के लाओ। कहाँ से लाता मैं?
ठीक है, तो सवालों की जो झड़ी है वो आपकी ओर तो लगी हुई है, जवाब देते देते आप थक जाएंगे, सवाल वाले नहीं थक रहे हैं। इतने सारे सवाल पैदा कहां से हो गए?
हम मैं जवाब दे मैं जवाब दे दूं मैं जवाब दे दूं ना, क्योंकि ऐसा है ना,
नहीं ये बताइए ऐसी स्थिति क्यों आई कि साढ़े चार साल बाद सवालों का एक बारिश सी आई हुई है?
कोई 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 स्थिति नहीं है, पूरा क्षेत्र भारतीय जनता पार्टी के साथ है, सबको एक एक बात का पता है और इन्हें इन्हें जानकारी होना चाहिए कि जो इंश्योरेंस ये, हाँ मैं बता रहा ना, हाँ सुनोगे जब तो इन्होंने कहा कि दो सौ रुपये वहां कट जाते हैं, यहाँ इंश्योरेंस के कोई दो सौ रुपये नहीं कटते हैं, केवल जो लिख के वहां देगा, जो जो वहां
आप कब तक जवाब देंगे, किस किस का जवाब देंगे? इनको जानकारी होनी चाहिए, ये भी इनकी गलती है, ये इनकी गलती है। ठीक है, हाँ ताऊ जी बताइए।
दो सौ रुपये बीघा यहाँ इसमें कैसी कार्ड जिन लोगों का भी है, सबके बैंक ने काट लिए बिना आदेश के।
ठीक है, वो ठीक है, ठीक है, वो कह रहे हैं कि बिना आदेश के काट लिए।
अब नहीं कटते, अब नहीं कटते, अब जो लिख के देगा, गन्ना तो वैसे भी उससे बाहर है, गन्ना तो उसमें आता ही नहीं, गन्ना तो उसमें आता नहीं क्योंकि यहाँ गन्ने की फसल है, गन्ना अब केवल इंश्योरेंस में जो लिख के देगा, जो कहेगा कि मेरी फसल का इंश्योरेंस कर दिया जाएगा, वही माना जाएगा।
ताऊ ताऊ जो कह रहे हैं, हाँ
अब नहीं कट रहे।
ठीक है, हाँ ठीक है।
मैं बताऊंगा, फसल बीमा का जो पैसा कटा है, मेरे भी, मेरा भी केसीसी है, बिना किसी आदेश के कटे।
अरे नेताजी के कब बंद हो गए? अभी एक घंटे पहले बंद हो गए क्या?
पिछले साल से, पिछले दो पिछले दो सालों से पैसा नहीं कटा है कोई भी।
आपका कब कटा था?
इस साल नहीं कटा बस।
इस साल नहीं कटा तो ठीक है, फिर उनकी बात ठीक हो गई। ठीक है, ठीक है, हाँ बताइए।
ऐसा है, मेरी सुनो,
अब चुनाव आ गए तो इस साल कहाँ कट जाएगा? कुछ नहीं कटेगा, बिजली भी आएगी, पानी भी बढ़िया आएगा। हाँ
मेरा भी केसीसी है, मैंने केसीसी जमा कर दिया, उसे जमा करने के बाद उन्होंने काट लिया पैसा बीमे का। बीमे का ना मैंने अपना केसीसी समय से निकाला, निकाल के फिर उसी समय पे जमा किया, तो मैं देखा तो मुझे पक्का निकाल दिया और मेरी छूट भी नहीं आई। क्या लगे जी आपके इसमें तो बीमा कटा हुआ है और वो समय से पहले कट रहा है और आप समय से लेट हो गए, चार सौ पचास रुपये। तो मेरे तो छूट भी जाती रही उस बीमे के चक्कर में। मिला किसी किसी एक किसान को बता दो मुझे बीमा मिला हो। दूसरी बात पर आ जाओ, एक इन्होंने पशु बीमा किया, मेरी मे, मेरी गाय का पशु बीमा था, गाय मर गई और ऐसी मेरी नहीं है, इस क्षेत्र में आठ दस गाय हैं, अशोक सैनी बड़सू है, मिजादपुर के भी लोग हैं, उन्हें किसी को एक रुपया उसका जो गाय मरी उसका क्लेम का नहीं।
नहीं मिला, ठीक है, ठीक है, समझ गया मैं आपकी बात को। तो आप बता रहे हैं कि ये जो बीमा है वो तो मिलता नहीं, सिर्फ किताबों में है, नहीं मिलता है।
नहीं मिलता है सब, ये सब मिलता है। सो जो जो नियम के अनुसार जिनका इंश्योरेंस है, मैं कहता हूँ इसलिए बोल रहा हूँ कि ये तो मैनेज करके, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
आप इतना कॉन्फिडेंट होकर कैसे बोल लेते हैं? ये क्या झूठ बोल रहे हैं? मतलब जनता सवाल करेगी तो आप कहेंगे झूठ बोल रहे हैं।
बात जनता की नहीं कर रहा मैं, जो जो जानकारी,
मैंने कहा कि ये लोग क्या बोल रहे हैं तो आप कह रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं।
हाँ मैं सच बोल रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ,
आप सच बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, कैसे मैं तय करूं इसको?
मैंने ये कहा है कि जो लिख, मैंने ये कहा है जो लिख के देगा उसी का इंश्योरेंस का पैसा कटेगा, ये नियम है, कट ही नहीं सकता।
आप सच बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, मैं कैसे तय करूं? ठीक है, आप सच बोल रहे हैं, ये झूठ बोल रहे हैं, आप सच बोल रहे हैं, ये मैं कैसे तय करूं?
वो तो आप जानकारी करो कानून की,
अच्छा, जनता जो है दरअसल ये झूठ बोल रही है, नेताजी सच बोल रहे हैं।
बात जनता की नहीं है, बात जनता की नहीं, पर्सनल बात
क्या मंगवाऊं यहाँ पर? गीता मंगवा दूं, कुरान मंगवा दूं, हाथ रखवा के पूछवाऊं? कैसे, मैं कैसे मानूं?
तो मैं बता रहा ना कि अब नहीं कट।
अच्छा, तो सत्ता में है, मैं बता रहा हूं, मेरी बात सुन लो और मानो, ठीक है। हाँ
भाई साहब, मैं वाल्मीकि समाज से हूँ। मैं आदरणीय वर्तमान सरकार से पूछना चाहता हूँ,
ठीक है, एक सेकंड, हाँ बताइए।
जब हाथरस कांड होता है मनीषा का, तो सभी पार्टियां वाल्मीकि बस्तियों में आकर जो है मनीषा कांड को, जी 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 वो प्रधानमंत्री जी जी।
प्रधानमंत्री जी पैर धोकर आपको अपनी साइड कर तो लिए।
अब जब ये वर्तमान सरकार में हमारी मनीषा बहन के साथ एक अलग बलात्कार हुआ, तो वहाँ के uttar pradesh के जो लॉ एंड ऑर्डर है प्रशांत कुमार जी, वे कह रहे हैं कि बलात्कार नहीं हुआ। जैसे हमारे समाज ने आंदोलन करा तो सात दिन बाद बलात्कार भी सिद्ध हो गया। तो मैं बीजेपी के नेताओं से पूछना चाह रहा हूं कि अगर वाल्मीकि समाज की बिटिया के साथ बलात्कार हुआ है और और भी बिटिया, सब बिटिया एक ही है, तो ये लोग सामने क्यों नहीं आ रहे बिटिया के लिए? क्या बात थी उन लोगों को बचाने के लिए? क्या वे विशेष समुदाय के लोग थे? क्या इनकी सरकार में वाल्मीकि समाज की कोई इज्जत नहीं है? एक छोटी बिरादरी कोई इज्जत नहीं है?
और रोजगार की बात बता रहा हूँ मैं, 2017 में इन्होंने नगर निगम के लिए, नगर पालिकाओं के लिए वादे करे थे, जिन व्यक्तियों की सफाई कर्मचारियों की तनख्वाह चार हजार है, हम उन्हें नियमित करेंगे।
आप सफाई कर्मचारी हैं,
मैं सफाई कर्मचारी का खतौली का अध्यक्ष हूँ। इन्होंने कहा था 2017 में कि हम लोग, हमारी सरकार लाई है आप, हम तुम्हारी नियमित करेंगे आपको। अभी तक कोई नियमितकरण नहीं है और निजीकरण लिया आए हैं साथ में।
ठीक है, तो सफाई कर्मचारी के अध्यक्ष हैं ये उस यूनियन के, तो ये बता रहे हैं कि आपने कहा था कि नियमित करेंगे, आपने इनको नियमित नहीं किया, ये स्थानीय मुद्दा है, इस पर जवाब चाहिए।
इनकी जो इन, नहीं, इनकी जो समस्या है वो ये बतावेंगे मुझे तो मैं जहाँ तक उसका पहुँचाने का वो होगा वो करेंगे बात उसमें।
ठीक है, तो अभी नेताजी आश्वासन दे रहे हैं आपको कि आपकी, हाँ
2022 के बाद बताएंगे, ये 2022 के बाद बताएंगे क्या निर्णय होगा।
नहीं उससे पहले बता देंगे, वो कह रहे हैं।
अभी हम 18 तारीख में नगर विकास मंत्री से मिले हैं, एक 50 लोगों का प्रतिनिधिमंडल संगीत सोम की अध्यक्षता कर रहे थे। हम नगर विकास मंत्री सुरेश टंडन जी से मिले, उनके पास कोई ऐसा जवाब नहीं था। और उमेश मलिक जी से, जो बुढ़ाना के विधायक है, हमारी बात हुई है, उन्होंने कहा आचार संहिता लगने वाली है, कुछ नहीं हो सकता है। तो ये इनके पास वाल्मीकि समाज की वोट मांगने के लिए क्या चीज़ है, क्या क्या आएंगे हमारी बस्तियों में ये हमें रिझाने के लिए। अब नब्बे परसेंट सफाई कर्मचारी वाल्मीकि समाज सफाई कर्मचारी का कार्य करता है, इनके पास क्या मुद्दे हैं वाल्मीकि समाज की बस्तियों में आने के लिए? क्या हमें उस समय का एक दर्जा प्राप्त मंत्री बनाएंगे कि आप कट्टर हिंदू, आज फलाओ टिकड़ाओ, या हमारी रोजगारी दूर करेंगे ये?
ठीक है, आपने बहुत बढ़िया सवाल किया है, इस पर जरा ध्यान देने की आवश्यकता है, ये समस्या है, इसके समाधान की जरूरत है।
इस पर लगातार चर्चा चल रही है, ऐसी कोई बात नहीं जो इनकी समस्या है, और बहुत सारी समस्याएं तो ऐसी हैं।
लगातार चर्चा ही चल रही है, चर्चा का खर्चा उठाते रहे ये लोग और आप चर्चा करते रहें। हाँ।
ये तो मैनेज करके केवल उन शब्दों को कहने के लाए लिए आए हैं।
अरे नेताजी फिर आप ये भी गलत, आप हर किसी को डिसमिस तुरंत कर रहे हैं। हाँ
बात बात जो मैं कह रहा हूँ, मेरी बात तो सुन लो। जब ये अपना विषय रख चुके सरकार के सामने, तो मेरे ख्याल से तो मैं समझता हूँ कि जब सरकार के सामने इनका विषय होगा, माननीय मंत्री जी के सामने विषय
वो वही तो कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं, वो वही कह रहे हैं कि आश्वासन उन्हें बढ़िया नहीं मिला, कुछ इग्नोर कर दिया।
बातचीत जो भी निर्णय निर्णय बातचीत करके सब आपस में बातचीत करके ही तय होगा। जिस भारतीय जनता पार्टी ने जो वादे किए हैं वो सब पूरे कर दिए गए हैं, जो रह गए वो पूरे कर दिए जाएंगे।
इन्होंने शासन बढ़िया करा बीजेपी ने, पाँच साल ठीक था, उन्होंने मुद्दे थे, राम मंदिर का था, धारा 370 थी, वो बन गया है, लेकिन उनको ये मुद्दों को बार बार कब तक वोट मांगेंगे उन चीज़ को लेकर?
तो वो तो बन गया। हाँ। अरे भैया जिन मुद्दों पर आए वो सरकार में आए, उन्होंने बना दिया तो वो अपना उठा रहे हैं। हाँ ठीक है,
तुम नु बताओ, जिस देश का प्रधान मुख्यमंत्री ही झूठ बोलता हो, मुख्यमंत्री ने आपसे पहले ये कहा था हम जो एससी समाज के, कश्यप समाज के लोग हैं, इन्हें हमें एससी का दर्जा देंगे, इनके सर्टिफिकेट बनेंगे, हम इन्हें सुविधा का लाभ देंगे। इन्होंने बजाओ आज तक लाभ दिया क्या? ये नु कहते जातिगण जनगणना करेंगे, जातिगण जनगणना से क्यों भाग रही भाजपा? मुद्दों से क्यों भाग रही? स्मार्ट सिटी बना में तो क्यों नहीं बने स्मार्ट सिटी?
जातिगत जनगणना ठीक है, फिर आरक्षण, फिर ये बड़ा पेचीदा चीजें हैं। हाँ तो इनकी जरा जो समस्या थी उस पर भी जरा विचार करने की कोशिश करिएगा।
ऐसा है ये,
आरक्षण मांग रहा है, आरक्षण ऐसे थोड़ी ना मिलता है, आंदोलन करना पड़ता है बड़ा।
ऐसा है आरक्षण की, क्योंकि आरक्षण बहुत विस्तृत मुद्दा है और आरक्षण पर लगातार जो आरक्षण की व्यवस्था यहाँ है उसके अनुरूप आरक्षण यहाँ लागू है, लेकिन लोगों की जो डिमांड है वो आप जानते हैं कि इनकी कुछ पंद्रह सत्रह जातियों की पहले एससी में सूचीकरण वो करने के लिए वो लाया गया था, लेकिन उसको पहले तो मायावती कोर्ट चली गई थी उसमें, ये उस समय की घटना है, उस समय से चला हुआ मामला है, ये लंबा,
चलिए ठीक है, मतलब पुराना मामला, पेचीदा प्रोसेस है, पूरा जो मामला है, ठीक है। आपसे मैं ये जानना चाहता था कि नेताओं के पास तमाम मुद्दे हैं, तमाम समस्याएं हैं, जनता के पास अपनी अपनी समस्याएं, हर कोई अपनी अपनी समस्याओं से जूझ रहा है, सब कुछ चल रहा है, क्षेत्र दर क्षेत्र आगे बढ़ते जाते हैं। आप इस चीज़ को समझते होंगे, सौ किलोमीटर आगे चले जाएंगे समस्या कुछ और हो जाएगी, हर चीज़ होती है। आपने तो अभी तक काफ़ी सरकारें आई गई, देख लिया होगा, सब कुछ देख लिया होगा। ईमानदारी के साथ बताइएगा कि कौन सी सरकार ऐसी रही जिसने सच में खतौली के लिए कुछ काम किया, जिसके मन में थी, जिसकी नीयत थी साफ।
अब अगर मैं किसी एक पार्टी का भी नाम लूँगा तो
नहीं नहीं, मैंने एक पार्टी के, हाँ,
तो मैं फिर उस पार्टी का गिना जाऊंगा। ये भी तो एक प्रॉब्लम होती है। ये सड़क अभी हमारे अध्यक्ष जी ने बताई कि ये बनवाई इन्होंने, मेरे खूब अच्छी तरह से याद है कि मुनव्वर हसन ने पास कराई, मुनव्वर हसन ने बनवाई कैराने से, और एमपी थे जो पूरा एमपी थे, उनके ज़माने में ये बनी है।
मुनव्वर हसन कौन?
ये बैठे सब लोग जी पानीपत खटीमा।
ठीक है, आप कह रहे हैं फीता इन्होंने काट दिया,
हाँ जी नहीं, कटा हुआ था, फिर अभी कटा हुआ, पहले बनी हुई है, अब की नहीं है, ये बहुत पहली है।
दूसरे की बनाई सड़क पे अपना हक जता रहे हैं आप। वो कह रहे हैं कि वो तो पूर्व एमपी ने बनाई, आपने बोल दिया कि मैंने बनवाई।
इन्हें जानकारी नहीं, वही तो वही तो वही तो
जानकारी, समस्त जानकारी, समस्त वेद ज्ञाता, समस्त शिक्षाविद, समस्त जानकार सब आप ही हैं महाराज, और कोई भी कुछ है।
अरे भाई साहब
कुर्सी पर मत हटिए, कुर्सी पर मत हटिए। आप एक बात बताइए। हाँ
ये सेंट्रल रोड फंड से उनतीस करोड़ रुपए से माननीय संजीव, एक मिनट सुनिए आप, माननीय संजीव बालियान जी के द्वारा यहाँ से बुढ़ाने तक और बहुजन समाज पार्टी की सरकार में माननीय योगराज जी के द्वारा खतौली तक ग्यारह किलोमीटर।
हाँ बताइए क्या कह रहे
ये पूरा कैराने से और चरथा कहाँ शुक्करताल तक पूरा रोड बना है, हल्द्वानी वहाँ तक नैनीताल तक जो बना है ये ये एक दिन का प्रोग्राम नहीं था, इसमें योगराज ने भी काम किया है, सभी नेताओं ने काम किया इसमें। एक
हैं? हाँ ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
जब मैं सांसद थे नु पूछो कितने साल पहले बनी थी, इसकी मरम्मत नहीं होनी थी, ऐसी की ऐसी रहनी थी क्या आयो चोरी।
ठीक है, ये कह रहे हैं कि कितने साल पहले बनी थी, आप उसका जिक्र कर रहे हैं, इसके बाद तो पता नहीं कितनी बार डामर पड़ के बन गई,
के बाद में योगराज बने,
तो डामर पड़ के बनी ना दोबारा, वो तो ठीक है, फिर बढ़िया है। हाँ
लेपन कार्य हुआ बाद में, वो पीडब्ल्यूडी गोद ले ले, पीडब्ल्यूडी तीन साल।
लेपन हुआ, अब अब लेपन हुआ ये।
चलिए ठीक है, आखिरी आखिरी टेक लेंगे, इसके बाद प्रोग्राम का समापन करेंगे सीधे तौर पर। ठीक है, आप लोग कोई कुछ कहना चाहता है? हाँ बताइए।
हम ये कहना चाहें,
आप तो सीधे उंगली उठा के सीधे तीर बाण चला देते हैं।
बछड़े जंगल में घूम रहे हैं, इनकी नौकरी जो रात को जड्डों में कौन करेगा?
ठीक है,
क्या भाजपा के लीडर करेंगे आके? ये सारी फसल को खा जा, हजार रुपए का बीज खेत में डाल रहे हैं, ये सांड खा जा, किसने छुड़वाए? क्यों नहीं इन पे सुविधा होती?
हम बीजेपी को वोट दे रखी, बीजेपी का विरोध करेंगे तो कुन्नू करेंगे कि इन्होंने काम नहीं करा। काम करा नहीं, दोबारा नहीं देंगे, बिल्कुल नहीं देंगे,
ठीक है, दोबारा दे देंगे मतलब
दोबारा कैंसिल है जी।
बिल्कुल कैंसिल है, हम नहीं देने के बिल्कुल भी, क्योंकि हमारे लिए काम नहीं करा, हमारे से झूठे वादे करे, हमें भकाया गया, हमें बड़गड़ा गया। हम हम जो सब सरकार काम करेगी उसके, अरे जो आएगी उसे सरकार को अच्छे को देखेंगे।
फिर से करेंगे वोट? कौन सी काम करेगी?
अभी टाइम आन टाइम आन दो ना, अभी चार महीने बता देंगे, चार महीने चार महीने बाद बता देंगे।
कौन सी आएगी, किसको वोट करेंगे? बीजेपी को नहीं करेंगे तो किसको करेंगे?
अभी
बीजेपी को नहीं करेंगे तो किसको करेंगे?
चार महीने बाद बताएंगे ना,
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए। आप बता नहीं रहे खुल के कि बीजेपी को नहीं करेंगे तो किसको करेंगे, ये भी बताइए।
बीजेपी को नहीं देंगे, बिल्कुल नहीं देंगे। अब क्या
ठीक है, चलिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए।
उत्पादक और उपभोक्ता के बीच में बीजेपी की सरकार आते ही क्यों इतना अंतर होता है?
नेताजी मंच पर बैठिएगा, सवाल खूब लूंगा आपसे। ठीक है, ठीक है, नहीं नहीं नेताजी आप मंच पर बैठिएगा, आपसे खूब सवाल लूंगा, लेकिन उससे पहले जो यहाँ पर नेता बैठे थे, हाँ ठीक है,
अभी एक वाल्मीकि समाज ने अभी पाँच चार मिनट पहले एक सवाल किया है, उसने कई मुद्दे रखे भारतीय जनता पार्टी के व्यक्ति।
नहीं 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 देखिए आपस में बातचीत मत कीजिए। हाँ ठीक है, नेता को सुनिए। हाँ
अभी उस भाई ने रखे कि वे जो है अभी प्रतिनिधिमंडल सफाई कर्मचारी को लेके मिला था। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, जब समाजवादी की सरकार थी तो ये संविदा पर कर्मचारी थे, इनकी साढ़े चार हज़ार रुपये प्रति मंथ तनख्वाह हुआ करती थी, और जब समाजवादी की सरकार आई तो इनकी साढ़े तेरह हज़ार रुपये समाजवादी के लोगों ने की थी। फिलहाल वर्तमान की सरकार में क्या हो रहा है, किसान मर रहा है खेत में, लड़कियां मर रही हैं रेप में, बेरोजगारी है देश में, और चंद लोग बाबा ले रहे हैं बाबाओं के भेष में।
ठीक है, ठीक है, आपकी बात को मैं समझ गया। ये बताइए, ठीक है नेताजी, ये बताइएगा कि आपको ऐसा नहीं लगता कि लखीमपुरी का मुद्दा हो या फिर आगरा की जो आपने मुद्दे की बात करी, यहाँ पर मुद्दे को जो इनकैश करना होता है, जो विपक्ष का जो काम होता है, उसमें प्रियंका गांधी जी ज़्यादा नजर आ रही हैं, अखिलेश यादव जी कम नजर आ रहे हैं। लखीमपुर की बात करूं, वहां भी प्रियंका गांधी जी पूरा मजमा संभाले रही, अखिलेश यादव जी बहुत बाद में पहुंच पाए। आगरा में भी प्रियंका गांधी जी छाई हुई हैं, तमाम टीवी चैनलों पर भी वही दिख रही हैं। तो आपको नहीं लगता कि आप कहीं हल्का सा पीछे नजर आ रहे हैं इस बार? कहीं ऐसा ना हो कि संकट की घड़ी हो जाए आपके लिए?
ये चार तारीख का मामला हुआ था लखीमपुर खीरी में, आठ लोगों की मृत्यु हुई थी, उसमें तीन किसान थे, एक पत्रकार था। उसमें जो था ऊपर से इंडिकेशन चार हो आठ लोग थे
बाकी चार नहीं ना दिखाई दिया आपको? बाकी चार दिखाई नहीं देते आपको? नौ लोग थे, बाकी चार नहीं दिखाई दिया आपको?
तो उसमें जो
चार किसान थे, एक पत्रकार था, बाकी चार कुछ नहीं थे, उनकी जान की कीमत नहीं है।
थी, क्यों नहीं थी, मैं बता रहा हूँ। वे तीन किसान थे, एक पत्रकार था, चार अन्य भी लोग थे, लेकिन उनका कुछ लोगों का पैंतालीस पैंतालीस लाख रुपए में मामला निपटा गया, सरकारी नौकरी देने का वादा किया। मुझे नहीं लगता कि उन्हें सरकारी भी नौकरी मिलेगी। जब हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी घर से निकले और और भी अन्य
तब न-, तब नौकरी मिलेगी आप कह रहे हैं।
आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जब घर से निकले अगले दिन सुबह ही, और और लोग भी जो नेता वहाँ जाना चाह रहे थे उन्हें रास्ते में रोक लिया गया, चाहे वो लोकदल के हो, चाहे प्रियंका गांधी हो, चाहे समाजवादी के हो।
प्रियंका गांधी जी लड़ी डटी, वो आखिरी में पहुंची,
वो बाद में गई जब समझौता हो लिया, सब कुछ मामला हो लिया।
वो पहुंची तो आप पहुंचे। आपको नहीं लगता कि ऐसे अगर वो ज्यादा छाई रही तो आपके लिए संकट के बादल खड़े हो जाएंगे?
समाज नहीं, संकट के बादल नहीं है हमारा।
आप उनको मानते हैं, प्रतिद्वंदी मानते हैं? आप सोचते हैं कि वो ज्यादा आपसे फुटेज खा रही हैं इस वक्त?
मैं मानता हूँ कि वो फुटेज खारी, लेकिन
ठीक है, आप मानते हैं कि वो ज्यादा आपसे ताकतवर होती निकल रही हैं?
नहीं, ताकतवर तो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, समाजवादी के नेता हैं।
माम लड़ाई किसके बीच है? बीजेपी कांग्रेस के बीच है या बीजेपी सपा के बीच है?
चुनाव जो होगा त्रिकोणीय चुनाव होगा, सबसे ज्यादा मजबूत प्रबल दावेदार जो है वो समाजवादी पार्टी है।
भारतीय जनता पार्टी ने विकास किया है, विकास करेंगे और लगातार लोगों के सुख दुख में शामिल होकर के हमने लोगों के सुख दुख को उठाया है, इसलिए इस, इस क्षेत्र की सारी जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
ठीक है, इस क्षेत्र की सारी जनता जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ है। ठीक है, ठीक है, हाँ ठीक है, हो गया, ठीक है। आप पर आते हैं, आप ये बताइए, बड़ा आप मायूस से मालूम पड़ रहे हैं, क्या हो, कोई समस्या होगी?
नहीं नहीं, कोई समस्या नहीं है।
ठीक है, तो ये बताइए कि समाजवादी पार्टी जो है इसके साथ आप मैदान में हैं, चांसेस हैं क्योंकि अगर जाति गणित और सब कुछ निकालें, आप भी निकालते होंगे, हम भी निकालते हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं आपका पलड़ा जो है वो बाहरी ऊपरी ऊपरी दिख रहा है। आखिरी समय पर अगर बाजी पलट गई तो आपका इनको छोड़ के इनके पास तो नहीं चले जाएंगे?
इनके पास हम कभी नहीं जाएंगे, न कभी गए हैं न जाएंगे। और जनता बता देगी कि राष्ट्रीय लोकदल
ये नेताओं की बड़ी रटी रटाई लाइनें होती हैं कि इनके पास तो हम कभी नहीं जाएंगे, कभी नहीं जाएंगे, और बाद में चले जाते हैं, कहते हैं वहां सम्मान नहीं मिला।
ऐसा नहीं है कुछ भी। सम्मान तो भारतीय जनता पार्टी किसी का कर ही नहीं रही, करती तो जनता में विरोध दिखता है। आप अभी देख रहे हो कितना विरोध दिख रहा है, कितना विकास किया है। विकास करते तो जनता विरोध क्यों करती? चुपचाप इन्हें बहुमत मिलाती। आंदोलन क्यों होते? जनता कर रही है। अब ये जातिवाद की राजनीति करते हैं, कभी कहते हैं कि अब्बा जान को राशन मिल रहा है। कौन करता है जातिवाद की राजनीति? भारतीय जनता पार्टी करती है।
आप नहीं करते कोई सी भी राजनीति,
हम नहीं करते जातिवाद की, हम तो सबका साथ सबका विकास,
आपके पास सब साथ हैं ही कहाँ जो आप विकास करेंगे?
सभी साथ हैं हमारे किसान, हर जाति का किसान है, सब साथ हैं।
सब साथ हैं आपके। ठीक है, चलिए, तो आखिर में आप किसान नेता बचते हैं, आप आखिर में ही बचते हैं। सारी पार्टियां जो हैं आपको खूब बढ़िया से आपके कंधे पे रख के खूब लाठी तलवार भाला सब चला लेती हैं, बाद में चुनाव आने के बाद फिर राम राम प्रणाम सलाम।
देखो यह तो वास्तविकता है।
नहीं, ये वास्तविकता है, ये गंभीर मसला भी है। ऐसा नहीं है कि आज की बीजेपी सरकार की बात है, इससे पहले भी जो तमाम सरकारें रहीं, कांग्रेस की भी बात करूं, आत्महत्याओं के अगर ग्राफ दिखा उठाकर देखेंगे, कर्ज में दबे किसानों की बात करेंगे, तो ये बहुत गंभीर मुद्दा है। हमेशा से यही रहा है, सदियों से यही रहा है, किसान जो है वो हमेशा एक निर्म, निम्न स्तर का जीवन जीने पर मजबूर होता रहा है।
देखिए, जब ये ये सत्ता वाले सारे ऐसी हो, जब बोल जाए, जब जब इनकी सत्ता आ जाए, जब तक वादे करे और फिर जा बोल। भाजपा वाले जब अखिलेश की सरकार थी, हमारे भी आंदोलन चलते थे, इनके भी आंदोलन होते थे, इनके पास भी किसान संघ वगैरह है, तो ये भी आंदोलन करते थे। गन्ने का रेट साढ़े चार सौ रुपये मांगा करते और ये अपना भगवान ने इनकी सत्ता दे दी, ये इन्होंने क्यों नहीं दिया? ये फिर फिर ये जुमला बताओ लगे। देखो यह वास्तविकता है किसान का। तो अब समाजवादी वाले भी सारे आवे,
मुस्कुरा रहे थे नेताजी, आपने उनकी मुस्कुराहट छीन ली। बताइए चलिए।
लेकिन खरे नहीं उतर रहे। भाई लोकदल की एक बात है, लोकदल का आज बहुत बड़ा एहसान है चौधरी अजीत सिंह आज नहीं,
चौधरी चरण सिंह जी को लेकर ही आज तक लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं, ये अच्छी चीज है।
ये देखो इनका एहसान है, चौधरी चरण सिंह ने किस कृषि पे बहुत कुछ किया और उसके बाद में अजीत सिंह उद्योग मंत्री बने।
जब नीयत साफ होती है तो उसी चीज का तोहफा होता है कि प्रधानमंत्री पद तक पहुंच जाता है व्यक्ति।
तो अजीत सिंह ने भी जो है उनका शुगर कैन एक्ट जो था, जो उसकी दूरी आती वो सेंटर में घटाई, जगह जगह शुगर फैक्ट्री लगी। आज किसान गन्ना कम से कम सड़कों पे नहीं है। यदि वे लोग ये ना करते तो आज हम इस गन्ने को।
ठीक है, चौधरी चरण सिंह जी जो थे वही एक नेता ऐसे रहे जिन्होंने किसानों के लिए सच में कुछ किया, उनकी नीयत साफ थी। ठीक है, ऐसे में कार्यक्रम समापन की ओर है, कोई आखिर में कोई कुछ कहना चाहता हो, किसी का रह गया हो मन में, दिल में कोई बात रह गई हो दुबी जवान से, उसको बाहर लाइए।
ये ऐसी डिबेटें तो चल रही हैं, बराबर आपकी बढ़िया चल रही हैं, मगर ये जो नौजवान हैं जिनके पाँच साल तो ये ख़राब हो गए, नौकरी नहीं मिली, आने वाले पाँच साल जो अब अट्ठारह साल के बच्चे हैं उन्हें चांस मिले, क्योंकि दो साल हो गए कॉलेज बंद हुए हुए, अब शुरू हुई है पढ़ाई। तो हमें गौर फिक्र इन बच्चों के भविष्य के बारे में करना। कोई फैक्ट्री इन पाँच साल में हमारे ज़िले में कोई लगी हो फैक्ट्री,
नहीं, बहुत बढ़िया बात कही। क्या कहना चाह रहे थे? एक मिनट। हाँ,
आर्मी की भर्ती नहीं आई जी दो साल से। इंटरनेशनल खेल सारे चल रहे हैं, सब चीज़ चल रही है। कोरोना की वजह तैयारी करने का तैयारी दो साल एज निकल गई।
तैयारी करने का ज्यादा समय मिल गया, एज निकल जाएगी, निकल गई उम्र,
अभी तो बस एक साल रह रही बस ये बीसवें साल।
एक साल है, ठीक है।
वही वही मैं एक बार वही बता रहा हूँ कि इन बच्चों
नहीं, ये बड़ी यार, ये बड़ी अच्छी बात इन्होंने बोली कि जो आर्मी में जो एज होती है वो भी तो निकल गई सर, और भर्ती आई नहीं,
बहुत की निकल गई एज भी, बहुत की एज निकल गई ये सब इंटरनेशनल।
वही निकल गई।
हाँ जी।
आप लोग भी तो अपनी मांग उठा रहे होंगे कि एज निकल गई, इसके लिए कुछ कर रही है सरकार की।
सत्तर मर भी गए, सत्तर मर भी गए, भर्ती नहीं आ रही बोलो।
ठीक है, हाँ,
यही एक यही मुद्दा है मेरा भी, इन बच्चों का ही मुद्दा है।
बहुत अच्छी बात कही कि ठीक है, दो साल कोरोना का भी रहा, तो युवाओं पर भी विचार करने की ज़रूरत है, युवाओं के बारे में भी सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि पढ़ाई लिखाई भी एक कुछ भी कह लीजिए आप कि फ़ोन से हुई, टैबलेट से हुई, कंप्यूटर से हुई, लेकिन कहीं ना कहीं पढ़ाई लिखाई वो उस हद तक हो नहीं पाई। तो ऐसे में युवा जो है वो सबसे ज़्यादा इस समय संकट की घड़ी में है इस समय। जी ठीक है, हाँ मैं समझ गया आपकी बात। ठीक है, तो ये कार्यक्रम था हमारा आज माहौल गर्म है, जिसमें हमारे साथ सभी नेतागण मौजूद थे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए और हमसे बातचीत करने के लिए, सवालों के जवाब देने के लिए, और हमारे साथ सम्मानित जनता, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शामिल होने के लिए, शिरकत करने के लिए। कार्यक्रम समापन हो चुका है, इसलिए तालियां बजा दीजिए आखिरी में। नेतागणों ने इतनी खूबसूरती के साथ जवाब दिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया रहेगा सभी का। तो शामली में हम कार्यक्रम करके यहाँ पर आए थे। ये खतौली विधानसभा है जहाँ पर हमने सभी से बातचीत की और उन समस्याओं को जानने की कोशिश की दरअसल जिनसे जनता जूझ रही है। नेताओं ने बड़ी खूबसूरती से इनके जवाब दिए, बड़े शानदार तरीके से अपनी बातों को रखा। बाकी अगली विधानसभा जब हम जाएंगे तो आपसे आगे बातचीत करेंगे, आगे लोगों की समस्याओं को और समाधान को जानने की कोशिश करेंगे। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।
फिलहाल वर्तमान की सरकार में क्या हो रहा है, किसान मर रहा है खेत में, लड़कियां मर रही हैं रेप में, बेरोजगारी है देश में, चंद लोग बाबा ले रहे हैं बाबाओं के भेष में।
आपने सब कुछ कराया लेकिन जनता ने आपको फेल क्यों कर दिया? सिलेंडर दिया, गैस के दाम बढ़ा दिए, सड़क दी, पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, शिक्षा आप कह रहे हैं कि हमने दी, बेरोजगारी का आंकड़ा देखिए, पेट्रोल डलाने का पैसा नहीं तो जूता कपड़ा पहनकर चलेगा।
सबके पास है,
पैसा सबके पास है। तो राशन किसे दे रहे हैं? जब पैसा है उनके पास तो मुफ्त राशन क्यों दे रहे हैं? गई आपको नौकरी, मीठा मीठा खाए खाए खड़वा खड़वा थूक दे। हाँ, गीता मंगवा दूं, कुरान मंगवा दूं, हाथ रखवा के पूछवाऊं, कैसे मैं कैसे मानूं?
जातिगण जनगणना से क्यों भाग रही भाजपा? मुद्दों से क्यों भाग रही? स्मार्ट सिटी बनावे तो क्यों नहीं बने स्मार्ट सिटी?
समस्त जानकारी, समस्त वेद ज्ञाता, समस्त शिक्षाविद, समस्त जानकार सब आप ही हैं महाराज, और कोई भी कुछ है कुर्सी पर मत।